तो क्या हाल है भाई सबके, कैसे हो सारे? उम्मीद है मस्त होगे और जबरदस्त अपनी पढ़ाई कर रहे होगे। सर्किल चैप्टर चल रहा है class 9th का, इससे पहले इंट्रोडक्शन की वीडियो आ चुकी है, उसको देख लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट सारे थ्योरम्स की वीडियो है, उसको जरूर देख लेना। अगर आपने दो वीडियो देख ली हैं तब आप इस काबिल हो कि आप अब वीडियो देखो इससे आगे, ठीक है। अगर नहीं देखी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, फटाफट से पहले उन्हें देख लेना, तभी आप बेहतर तरीके से समझ पाओगे सारी चीज़ों को। आओ टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा स्टार्ट करते हैं चीज़ों को। देखो ये एक्सरसाइज हमारी 9.1, पहला क्वेश्चन फटाफट से आप रीड करो, एक बार आप पढ़ लेंगे तसल्ली से। Recall that two circles are congruent if they have the same radii. Prove that equal chords of congruent circles subtend equal angle at the center. इसका मतलब क्या है वो समझो। अगर आपने क्वेश्चन पढ़ लिया है तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ भाई, देखो ये रहा यहाँ पे, ठीक है। अब हम करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले हम दो सर्किल बनाएंगे, ठीक है, और दोनों ही सर्किल कैसे बनाएंगे? Congruent circle. कॉन्ग्रुएंट सर्किल कौन से होते हैं? जिनके रेडियस बराबर हो, मतलब डिट्टो एक जैसे सर्किल है। टू सर्किल आर कॉन्ग्रुएंट, दो सर्किल हमने कॉन्ग्रुएंट ले लिए। If they have the same radii, उनका क्या है? रेडियस सेम है। Prove that equal chords of congruent circles subtend equal angle at the centre. मतलब क्या है कि इक्वल कॉर्ड्स, मैं मान लेता हूं जितनी कॉर्ड इसकी है, जितनी लेंथ की कॉर्ड इसकी है, उतनी ही लेंथ की कॉर्ड इस वाले सर्किल की है, ठीक है। ये सेंटर पे, ये सेंटर पे इक्वल एंगल बनाएंगी, ये हमें प्रूव करना है। सेंटर पे यहां पे इक्वल एंगल बनाएंगी, ठीक है भाई। ये रहा एक एंगल, ठीक है, और ये रहा एंगल। ये जो दो एंगल हैं ये हमें बराबर प्रूव करने हैं। क्या प्रूव करने हैं? ये दोनों एंगल बराबर हैं। कैसे हैं? एक सेकेंड, ये दोनों भाई बराबर हैं, ठीक है, हमें ये प्रूव करना है। चलो देखते हैं आगे। इसको मैंने मान लिया ए, इसको मान लिया बी, इसको मान लेते हैं सी, इसको मान लेते हैं डी, ठीक है, इसको मान लेते हैं ओ और इसको मान लेते हैं भाई ओ डैश। ओ डैश से ज्यादा बढ़िया हम इसको क्यू मान लेते हैं। क्लियर है? आओ अब समझते हैं हमें क्या करना है। सबसे पहले, सबसे पहले देखेंगे कि गिवन क्या दिया हुआ है हमें, गिवन क्या दिया हुआ है। तो गिवन में हमारे पास है दो सर्किल है, ठीक है, टू कॉन्ग्रुएंट सर्किल, टू, इसको भाई पूरा लिखना है, टू कॉन्ग्रुएंट सर्किल विद, एक second, with centre O and Q, ठीक है भाई। A B and C D are the equal chords, A B and C D are the equal chords.
ठीक है भाई, ये देखो ये चीजें लिखने की आदत डालो, अगली साल आपने बोर्ड देना है टेंथ का, ठीक है, ये चीजें बहुत जरूरी हैं, इन पे मार्क्स कट जाते हैं। अब आगे जो हमें प्रूव करना है हम वो लिख लेते हैं। हमें प्रूव क्या करना है एक बार देखना, टू प्रूव, हमें क्या प्रूव करना है, तो देखना हमें क्या प्रूव करना है वो हम यहाँ लिखेंगे। हमें ये प्रूव करना है कि ये जो इक्वल कॉर्ड्स हैं इनसे सेंटर पे जो एंगल बन रहा है वो भी क्या होगा, इक्वल, मतलब ये वाला एंगल हमें इस वाले एंगल के बराबर प्रूव करना है। ठीक है, तो हमें प्रूव करना है angle A O B is equal to angle C Q D, ये हमें प्रूव करना है। ठीक है, यहां से हमारा प्रूफ स्टार्ट है, यहां से हमारा प्रूफ स्टार्ट। देखेंगे इन ट्रायंगल, इन्हीं दो ट्रायंगल को कंसीडर करते हैं, O A B, in triangle O A B and triangle C Q D, C Q D, इन दो ट्रायंगलों को अगर आप देखेंगे ध्यान से, in triangle O A B and C Q D, इनको हम करेंगे कॉन्ग्रेंट। अगर ये हमने कॉन्ग्रेंट कर दिए तो इनकी सारी की सारी चीजें बराबर हो जाती हैं, तो बस हमें तो ये बराबर दिखाना है कि ये एंगल इसके बराबर है, तो इन्हें कॉन्ग्रेंट प्रूव करते हैं। देखो कॉन्ग्रेंट कैसे प्रूव करेंगे, सबसे पहले हमें गिवन में ये चीज दी गई है कि जो ए बी कॉर्ड है वो सी डी कॉर्ड के बराबर है, दोनों कॉर्ड इक्वल है, तो हम यहाँ लिख देंगे कि A B is equal to C D, पहली बात। क्यों कि ये हमें चीजें गिवन है, ये चीजें हमें गिवन है। अगला क्या, O A, O A is equal to Q C, O A is equal to Q C, और साथ में O B is equal to Q D, O B is equal to Q D. क्यों भाई? क्योंकि radii of congruent triangle, radius of congruent triangle, congruent triangle, ध्यान रखना भाई, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल के जो रेडियस होते हैं बराबर होते हैं। अब देखना ये क्या है, तीनों side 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 से ये दोनों ट्रायंगल हो गए congruent. Triangle O A B and triangle C Q D, भाई ये सी है, triangle C Q D are congruent, यहां पे लिख देते हैं congruent. Triangle O A B is congruent to triangle C Q D by S S S rule. ठीक है भाई, ये दोनों अगर कॉन्ग्रुएंट हो गए तो हम कह सकते हैं सीपीसीटी से angle A O B, angle A O B is equal to angle C Q C Q D by C P C T, hence proof. यही हमें प्रूव करना था भाई, हेंस प्रूफ। I hope चीजें समझ में आई होंगी। ठीक है, कुछ नहीं था, इसको करने के लिए हम दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर दिया, कॉन्ग्रुएंट करते ही सीपीसीटी से दोनों एंगल बराबर हो गए। ठीक है, क्लियर है, समझ में आया होगा, स्क्रीनशॉट ले लो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
फटाफट से इस वाले क्वेश्चन को रीड करेंगे एक बार। Prove that if chords of congruent circles subtend equal angle at their center then the chords are equal. भाई जो पीछे हमने क्वेश्चन सॉल्व किया जस्ट उसका उल्टा है। अगर कुछ बच्चे समझ पाए होंगे तो। अभी सबसे पहले अगर आपने ये पढ़ लिया तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ। पिताजी की पतलून दो इंच छोटी कर दी जाए, चलो जी कर दी छोटी। चलो आगे देखना भाई, ये दो सर्किल हैं, दोनों ही सर्किल कॉन्ग्रुएंट हैं, ठीक है भाई, टू कॉन्ग्रुएंट सर्किल। अब क्या दिया हुआ है, पिछली बार हमें कॉर्ड इक्वल दी गई थी, इस बार बोला गया है कि subtend equal angles at their centre then the chord are equal. हमें नहीं पता कि कॉर्ड इक्वल है, हमें ये बिल्कुल नहीं पता कि कॉर्ड इक्वल है, ये इसके बराबर है ये नहीं पता है, लेकिन जो पता है वो ये है कि ये सेंटर पे इक्वल एंगल बना रहे हैं, मतलब जितना एंगल ये है उतना ही एंगल ये है, सेंटर पे इक्वल एंगल बना रहे हैं। इस बार गिवन में देखो ये चीज दे रखी है हमको, ये चीज दे रखी है कि ये वाला, ये क्या सीन है इसका, ये जो एंगल है ना ये इसके बराबर दे रखा है ये बार, ये चीज हमको गिवन है, लेकिन हमें प्रूव क्या करना है, then the chords are equal. हमें ये प्रूव करना है कि ये कॉर्ड क्या होंगी, इक्वल होंगी अगर ये एंगल इक्वल है तो, ठीक है। एंगल गिवन में इक्वल दे रखे हैं, ये ओ मान लिया इसका सेंटर, इसका सेंटर अगेन क्यू मान लिया, इसको ए मान लिया, इसको बी, इसको सी और इसको डी। सबसे पहली चीज जो हम लिखेंगे वो लिखेंगे कि हमें चीजें गिवन में क्या दे रखी हैं। सबसे पहले गिवन लिखेंगे, गिवन में हमें क्या चीजें हैं कि दो कॉन्ग्रुएंट सर्किल हैं, two congruent circle, congruent circle, circles with centre, with centre O and Q, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। चलो ठीक है ये मान लो। इसके बाद A B and C D are the chords, ये नहीं लिखा कि मैंने इक्वल है, इक्वल तो हमें प्रूव करना है, ठीक है। अब यहां हम लिखेंगे टू प्रूव, टू प्रूव कि हमें प्रूव क्या करना है। देखो टू प्रूव, हमें प्रूव क्या करना है, हमें क्या प्रूव करना है कि chord A B is equal to chord C D, ये हमको प्रूव करना है, ठीक है। तो यहां से हमारा प्रूफ स्टार्ट है। प्रूफ देखो भाई, प्रूफ क्या है हमारे पास, अगेन दोनों ट्रायंगल्स को हम क्या करेंगे, कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देंगे, मतलब in triangle O A B and दूसरा ट्रायंगल, ट्रायंगल का निशान, triangle C O Q C D. इन दोनों ट्रायंगल में देखना क्या क्या चीजें हमें बराबर पता है। हमें पता है कि ये वाला जो एंगल है ये उस एंगल के बराबर है। उससे पहले ये देखो O A, O A is equal to Q C, क्यों? रेडियाई ऑफ कॉन्ग्रुएंट सर्किल। तो हम लिख सकते हैं O A is equal to Q C, क्यों भाई? रेडियस ऑफ कॉन्ग्रुएंट सर्किल, ठीक है, कॉन्ग्रुएंट सर्किल के जो रेडियस है वो बराबर होते हैं। दूसरी चीज, ये जो एंगल है इस वाले एंगल के बराबर है, तो मैं कह सकता हूं angle A O B is equal to angle C Q D. क्यों भाई? ये चीज हमको गिवन में दे रखी है, सही है। तीसरी चीज देखो, O B is equal to Q D, O B is equal to Q D, same region, radius, radius of congruent circle, ठीक है भाई, रेडियस ऑफ कॉन्ग्रुएंट सर्किल। अगर ये तीनों चीज हम देख पा रहे हैं, side angle side, side angle side, तो दोनों ट्रायंगल किससे कॉन्ग्रुएंट हो गए? Triangle O A B is congruent to triangle Q C D, Q C D by S A S rule, ठीक है जी। अगर दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो हम कह सकते हैं कि A B is equal to C D, और यही हमें क्या करना था, यही हमें प्रूव करना। क्लियर है? सो हम कह सकते हैं हैंस प्रूव्ड। अरे भैया ये क्या हो गया, चलो जी क्लियर है। दोनों ही चीजें किससे प्रूव हुई हैं? कॉन्ग्रुएंट कर करके। चलो फटाफट से इसको नोट डाउन करो, चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज खत्म भाई, ये तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है ही नहीं, मात्र दो क्वेश्चन थे और दोनों ही क्वेश्चन बिल्कुल थ्योरम भी है, ऐसे ही क्वेश्चन थे जैसा थ्योरम था, ठीक है। उम्मीद है समझ में आए, आए होंगे और चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पर, ठीक है। Till then tata bye bye, फटाफट से इसको एंजॉय करो और चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पर।